हेलो दोस्तों मैं होचे ट्रांशी और पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि फिंगर कैसे मूव करते हैं आए आज हम लोग फॉर्स्ट फ्री गैप में अपनी फिंगर को मूव करना सीखते हैं एक नैचरल नूट की अक्सरसाइज होती है नैचरल नूट दोस्तों वो नोट्स हैं जो म्योजिक में अपनी जगह पर फिक्स होते हैं इनके नाम है C, D, E, F, G, A, B और इनके अलावा जो नोट्स आते हैं लाइक ये नोट्स समये C, D, E, F, G, A, B ये नैचरल नोट्स हैं और एक्सिडेंटल नोट्स होते हैं जो इसके अलावा 5 नोट होते हैं C, D, F, G, A ये एक्सिडेंटल नोट्स होते हैं तो नोट्स के बारे में भी हमको जानना जबूरी रहता है इन्ही नोट्स पे सारे सॉंग्स पच्छते हैं तो अब हम लोग को कौन सी exercise करनी है आज ये second exercise है तो इसमें आपको करना है ऐसे ये हमने क्या बजाए है ये हम आपको clear कर देते हैं तो कि ऐसे तो नहीं सबझ में आएगा ये 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th string है 1st string से start करें 3rd gap से finger भी 3rd आएगी 3rd then 1, 0, 3, 1, 0, 2, 0, 3, 2, 0, 3, 2, 0, 3, 1, 0 और इसी को फिर आप आद्यो बढ़ जाएए 0, 1, 3, 0, 2, 3, 0, 2, 3, 0, 2, 3, 0, 1, 0, 2 इस तरह से ये exercise आएगी इसको करने से आपकी ये तीन finger balance होएगी इस पर चलेगी फिर इसी पर अब लोग कोई भी song प्ले करेंगे तो इसी पर आएगा आई हूँ आपको ये natural notes की exercise है ये आपको समझ में आ रही होगी इसको आप बजाएए फिर अब लोग next exercise में मिलते हैं अगर ये exercise पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करिए smartivity चैनल का नाम है और like करिए subscribe करिए share करिए thank you everybody next video में मिलते हैं बाई